Hello everyone, welcome to my YouTube channel let's study Sath Sath. तो जैसा कि आपको पता है, इस चैनल पर हम डेली इंग्लिश लिटरेचर और इंग्लिश ग्रामर के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते हैं। इसी सीरीज में आज की हमारी वीडियो है जिसमें हम ग्रामर के काफ़ी सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है, और साथ ही साथ कुछ कॉन्सेप्ट्स को भी समझेंगे। आई होप प्रीवियस वीडियोस को आपने देख ही लिया होगा, और अगर किसी ने नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उन्हें भी जाकर देखें, क्योंकि आपके प्रिपरेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। और आपको हर एक वीडियो को एक मॉक टेस्ट की तरह लेना है कि और अपने आंसर साथ में लगाते चलना है, अपना इवेल्यूशन खुद करना है, ठीक है। चाहे आप कमेंट बॉक्स में आप नोट करें या ना करें अपने स्कोर को, आप चाहो तो स्कोर शेयर भी कर सकते हो, ठीक है। तो शुरू करते हैं फिर आज की video. First question, first question देखिए, एक्टिव पैसिव वॉइस से है। क्वेश्चन है the mason is building a wall, ठीक है। तो एक्टिव पैसिव वॉइस में बेसिकली जब हम पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो हमें सबसे पहले सेंटेंस में तीन चीजें समझ लेनी होती है। सेंटेंस में तीन चीजें क्या, कि हमारा सब्जेक्ट क्या है, हमारी हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब क्या है, प्लस हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, ठीक है। सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, तीनों चीजें समझ लेंगे तो आपको पैसिव वॉइस बनाने में बहुत आसानी होने वाली है। देखिए यहाँ पर हम मैं the mason की बात करूं तो ये क्या है हमारा, ये है हमारा सब्जेक्ट, ठीक है, the mason तक, ठीक है। और उसके बाद में अगर मैं बात करूं इस बिल्डिंग, ये क्या है हमारी वर्ब, इसमें हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों शामिल है, और a wall this is an object, ठीक है। अब इन्हीं का रोल होता है इसमें पैसिव वॉइस में। हम जो हमारा जो ऑब्जेक्ट होता है ना, उसे हम एज अ सब्जेक्ट यूज करना शुरू कर देते हैं पैसिव वॉइस में, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पर, आ वॉल, तो आ वॉल को ही हम अपना सब्जेक्ट बना लेंगे, ठीक है। अब आ वॉल की जगह यहाँ पर ऑप्शन में जैसे दा वॉल कर दिया तो ये भी रॉन्ग नहीं है, तो आप इसे भी राइट कर सकते हो, ठीक है, दा वॉल। अब दूसरी बात यहाँ पे हम देखेंगे कि हमारी हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब क्या थी, इज बिल्डिंग. अगर is R M plus verb में I N G आ रही है तो कौन सा टेंस है, वो टेंस हो जाता है हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस। और इसमें क्या होगा, जितनी भी हेल्पिंग वर्ब होंगी इसमें इज आर एम, तीनों हेल्पिंग वर्ब में इज के साथ भी बीइंग लगना शुरू हो जाएगा, एम के साथ भी और आर के, is being, am being और आर बीइंग। बीइंग मतलब B E I N G, ठीक है, बीइंग ध्यान रखना है। तो यहाँ पे अगर हम वॉल के अकॉर्डिंग समझें तो वॉल तो सिंगुलर ही है, सिंगुलर है तो मतलब हम इज का यूज करेंगे, इज के साथ में हम साथ में बीइंग भी ऐड करेंगे, ठीक है। पैसिव वॉइस में क्या होता है कि हम इज आर एम के साथ बीइंग लगाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बीन है, ये रॉन्ग हो जाएगा, बीइंग है ये राइट है, वाज बीइंग, वाज का तो काम ही नहीं है इसलिए ये रॉन्ग है, is being. अभी तक हमारे पास दो ऑप्शन हैं, ठीक है, बी और डी, दो कट हो चुके हैं। द बॉल इज बीइंग. अब देखिए बिल्डिंग, तो बिल्डिंग यानी कि बिल्ड, और बिल्ड की अगर हम थर्ड फॉर्म की बात करें तो क्या होगी, बिल्ड या बिल्ट, सोचिए, देखिए बिल्ड जो है वो फर्स्ट फॉर्म है, थर्ड फॉर्म जो लगेगी वो लगेगी बिल्ट। ठीक है, the wall is being built by the mason. Option number D is the right answer. Okay, इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option D. नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम देखें आइडेंटिफाई द एरर। देखिए एरर फाइंडिंग से आ गया है सेंटेंस। अब हम इसे देख लेते हैं। सेंटेंस है he had arrived at Cairo few month before protest shock the Arab world. तो बताइए किस पार्ट में आपको एरर लग रही है इसके? यस, सोचिए और आंसर कीजिए। देखिए इसमें अगर हम देखें तो he had arrived at Cairo, first part में ही हमें एरर मिल चुकी है। ठीक है, बाकी भी देख लेते हैं। पहले बी है a few months later, sorry a few months before, तो ये भी सही है। Protest shock the Arab world, ये भी सही है। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन ए में जो बात कही गई है he had arrived at Cairo, तो यहाँ पे एट कायरो नहीं आएगा। ठीक है, एट कब लगाते हैं हम? छोटी सिटीज के बारे में जिक्र कर रहे हो तो उसके साथ हम प्रपोजिशन एट का यूज करते हैं। लेकिन अगर हम किसी बड़ी जगह के बारे में बात कर रहे हैं तो उसके साथ हम प्रपोजिशन किसका यूज करने लगते हैं? इन का। ठीक है, तो कायरो के साथ भी यहाँ पे प्रपोजिशन इन आना चाहिए। Okay, he had arrived in Cairo. Next question 3, most of us who are older. देखिए यहाँ भी एरर फाइंडिंग से ही क्वेश्चन है, ध्यान से देखना है। फर्स्ट है A part, most of us who are older competitive runner are not able to race to race anywhere at the same speed as we do when we were 30। No error. बताइए इसके किस पार्ट में आपको एरर लग रही है? देखिए अगर हम सेंटेंस को ध्यान से पढ़ते हैं तो क्या कह रहा है, most of us who are older competitive, uh, competitive runners are not able to race to race anywhere at the same speed. ठीक है, आगे है as we do when we were 30।
देखिए इसके पार्ट सी में एरर है, अगर हम देखें तो यहाँ पे कहा गया है पार्ट सी में as we do when we were 30। तो जब ये वर की बात कर रहा है तो हम यहाँ डू नहीं लगाएंगे, ठीक है। एक पास्ट है तो हम दूसरा वाले तो पास्ट ही बनाएंगे, तो यहाँ पे डू की जगह डिड आना चाहिए, as we did when we were 30, ठीक है। तो option number C is the right answer. Next question 4, इसमें भी एरर फाइंडिंग से ही दिया गया है, work hard least you do not fail, no error. तो किस पार्ट में एरर है इसके? यस, पार्ट बी में ही एरर है इसके, ठीक है। पार्ट बी में क्या एरर है? यहाँ पे देखिए लीस्ट जब भी आता है ना, लीस्ट के साथ जो, अ, जोड़ा बन, पेयर अप होता है वो बनता है किसका? शुड का, ना कि डू नॉट का। अगर लिस्ट, लीस्ट आ रहा है तो यहाँ पे शुड लगना चाहिए डू नॉट की जगह पर, ठीक है। Work hard least you should fail. Okay, next question number fifth, just a minute, ये हमारा फोर्थ था, ये फिफ्थ है। फिफ्थ देख लेते हैं। The victims were fruit vendors and they were going in an auto when they dash an accident on the way. तो क्या आएगा? Met with an accident, ran into an accident, experienced या heard. क्या आना चाहिए यहाँ पे? सोचिए, आंसर कीजिए। देखिए यहाँ पे the victims were fruit vendors and they were going to, uh, in an auto when they met with, option number A is the right answer, met with an accident on the way. Next 6, direction दी गई है, choose the correct option for the phrase given below. देखिए यहाँ पे जो फ्रेज दी गई है ना, इसका मीनिंग बताना है। फ्रेज है be over the hill. What does it mean? Be over the hill, क्या मतलब होता है इसका? ऑप्शंस हैं to be on a mountain top, to travel in the jungle, to be too old to do things, to do something in the most complete way. क्या होगा इसका राइट आंसर? सोचिए, आंसर कीजिए। बी ओवर द हिल, इसका करेक्ट मीनिंग क्या है? To be too old to do things, ठीक है, option number C is the right answer. Next 7, I have a problem, I can't sleep dash night. तो क्या आना चाहिए? Sleep from night, sleep at night, sleep on night, sleep in night. In fact इसे रीड करते ही आपको समझ आ गया होगा। तो क्या आएगा? Sleep at night. Option number B is the correct answer. Next, just a minute, question number 8, the new bakery near my house opens dash seven A M every day. तो क्या आएगा? इन, सिंस, ऑन, एट। सोचिए आंसर कीजिए। देखिए यहाँ पे टाइम पीरियड दिया गया है। अब टाइम पीरियड के साथ कौन सी प्रपोजिशन का यूज करते हैं हम? टाइम पीरियड के साथ भी हम एट का यूज करते हैं, ठीक है। At seven A M, the new bakery near my house open at seven A M. Next question number 9, 9 देख लेते हैं। I disliked him not so much for his meanness but for his dishonesty. बताइए यहाँ पर क्या ये बट फॉर जो अंडरलाइन हो रहा है क्या इसे हम रिप्लेस कर सकते हैं? I disliked him not so much, uh, for this meanness but for his dishonesty. क्या आना चाहिए यहाँ पे? यस, यहाँ पे बट फॉर की जगह हम यूज करेंगे एज फॉर का, ठीक है। किसका यूज करने वाले हैं? एज फॉर, क्योंकि यहाँ पे सो भी आ रहा है शुरू में, सो बट का कोई कॉम्बिनेशन नहीं होता, सो एज का कॉम्बिनेशन होता है, इसलिए, ठीक है। I disliked him not so much for his meanness but because his dishonesty. Okay, next, अब यहाँ पे बट फॉर की जगह हमने क्या लगा दिया है? एज फॉर, ये भी ध्यान रखना। Option number A is the right answer. Next question number 10, he is believed to have died of malaria. अब ये जो सेंटेंस है अभी किस फॉर्मेशन में है? जहाँ तक हम देखें तो ये सिंपल सेंटेंस की फॉर्मेशन में ज़्यादा लग रहा है। He is believed to have died of malaria, ठीक है, सिंपल। अब इसे हमें कॉम्प्लेक्स में बदलना है, ठीक है, इसे हम कॉम्प्लेक्स में बदलेंगे। ऑप्शन ए है he is believed that he would have died of malaria, it is believed that he died of malaria, it is believed that malaria is the cause of his death, people believe that he died of malaria. क्या होगा इसका राइट आंसर? यस, देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या है? It is believed that he died of malaria. Option number B is the correct answer. Next question 10, the election commission on Saturday dash that the assembly election in 5 states will be held from November 12 to December 7. सोचिए, आंसर कीजिए। The election commission on Saturday dash that the assembly election in 5 states will be held from November 12 to December 7. अब यहाँ पे क्या आना चाहिए? प्रोनाउंस्ड, अनाउंस्ड और या फिर promulgated, issued. तो इलेक्शन कमीशन, अ, क्या करेगा? प्रोनाउंस्ड करेगा या अनाउंस करेगा? सोचिए और ध्यान से सोच समझ कर आंसर करना है। यस, क्या होगा इसका राइट आंसर? आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, अनाउंस्ड। ठीक है, इलेक्शन कमीशन क्या करेगा? अनाउंस। और आई थिंक इसका जो नंबर है ना क्वेश्चन का, वो भी चेंज हो गया है, ये मिस प्रिंट है, ये क्वेश्चन नंबर 11 चल रहा है हमारा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा? अनाउंस आएगा। अनाउंस का मतलब होता है घोषणा करना। तो इलेक्शन कमीशन क्या करता है? घोषणा करता है। ठीक है, और इससे अलग अगर और वर्ड्स की बात करें तो प्रोनाउंस मतलब क्या होता है? किसी चीज का उच्चारण करना। ठीक है, उच्चारण। अगर हम बात करें इशूड, इशूड मतलब निर्गत करना, जैसे हम लाइब्रेरी से बुक इशू कराते हैं, निर्गत करना मतलब देना। ठीक है, और, अ, प्रोमलगेट का मतलब क्या होता है? प्रोमलगेटेड यानी कि प्रख्यापित करना। ठीक है, किसी का एडवर्टीजमेंट करना एक तरीके से। ओके, नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट है question number 12, Ram is going to the cinema dash Saturday. तो बताइए सैटरडे मतलब एक वीक का, अ, वीक के डेज का नेम आ रहा है। ठीक है, एक डे का नेम है, तो डे के नेम के साथ कौन सी प्रपोजिशन यूज होती है? ऑन, एट, थ्रू, इन। काफी बार आप कर चुके होंगे इन क्वेश्चंस को, बताइए करेक्ट प्रपोजिशन क्या लगेगी? सोचिए और आंसर कीजिए। देखिए डेज नेम हो, मंथ्स नेम हो, अगर नेम है तो हम ऑन लगाते हैं। ठीक है, Ram is going to cinema on Saturday. ठीक है, नेक्स्ट थर्टीन, थर्टीन में स्टार्टिंग में ब्लैंक है हर्ट्स मी, तो कौन सा नाउन क्लोज आएगा? Cheating hurts me, the statement hurts me, that you should cheat me hurts me, even the thought of his suffering hurts me. तो बेसिकली यहाँ पे हमें नाउन क्लोज को छांटना है जो यहाँ पर सूटेबल हो। कौन सी नाउन क्लोज होगी? सोचिए, आंसर कीजिए।
देखिए नाउन क्लॉज की अगर हम बात करें तो नाउन क्लॉज क्या होती है? It is a it is a group of words with subject and predicate used in the place of noun. Okay, एक ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड जिसमें सब्जेक्ट भी हो, प्रेडिकेट भी हो और वो नाउन, अ, की जगह पर यूज हो रहा हो, ठीक है। क्योंकि आपको जैसे कि पता ही है कि किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट या तो नाउन होता है या प्रोनाउन होता है, तो ये हमें नाउन की जगह पर यूज हो रहा है तो वो क्या कहलाएगा, नाउन क्लॉज कहलाता है, ठीक है। अब क्लॉज में क्या आ सकता है, जैसे इसमें देखिए कौन सा, अ, ऑप्शन सही होगा इसका, इसका ऑप्शन सी ही राइट है, that you should cheat me hurts me, ठीक है, option number C is the correct answer. Next question number 14, the meaning of the idiom. अब इस ईडियम का मीनिंग बताना है। To throw up the sponge, what does it mean to throw up the sponge? Option है टू अपोज रेजोल्यूटली, नेक्स्ट है to undo, to go to destruction, none of the above. Throw up the sponge का मतलब क्या होता है? यस, सोचिए और आंसर कीजिए। बेसिकली जो आपके ऑप्शन दिए हैं इनमें से तो कोई भी सूटेबल नहीं है, तो इसका आंसर तो नन ऑफ द अबव हो जाएगा। लेकिन थ्रो अप द स्पॉन्ज का मीनिंग एग्जैक्टली होता क्या है? देखिए थ्रो अप द स्पॉन्ज का मतलब होता है कि मतलब मान लो आप किसी कंपटीशन में, अ, पार्टिसिपेट कर रहे हो और उसमें तुम गिव अप कर दो, ठीक है, इस तरीके से to give up a contest, ठीक है। इसका मतलब थ्रो अप द स्पॉन्ज का मतलब होता है to give up the contest, ठीक है, गिव अप कर देना कॉन्टेस्ट से, ठीक है, या फिर टू एक्नॉलेज द डिफीट, अपनी हार मान लेना, उसे कहते हैं थ्रो अप द स्पॉन्ज, ठीक है। Next question 15, beggars description means. अब आपको बताना है बेगर्स डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है। ऑप्शन है beyond description, by chance, less described, poorly described. क्या होगा इसका मीनिंग?
देखिए बेगर्स डिस्क्रिप्शन का मतलब होता है बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन, ठीक है, option number A is the correct answer. Next question number 16, which of the following sentence is grammatically correct. अब इनमें से बताना है कि कौन सा सेंटेंस आपको ग्रामेटिकली करेक्ट लग रहा है। We rarely see a lion, we scarcely see a lion, we played, sorry he played good या ही लिव्स मिजरली। इनमें से कौन सा करेक्ट है? देखिए इसमें बेसिकली हम क्या देख रहे हैं, यूज ऑफ एडवर्ब को देख रहे हैं कि एडवर्ब का यूज किस तरीके से सही होता है। जैसे कि अगर हम इस ऑप्शन सी की बात करें, ही प्लेड गुड, तो गुड नहीं आता, गुड कभी भी कोई एडवर्ब नहीं होता। एडवर्ब क्या होता है गुड का, वो होता है वेल। यहाँ आना चाहिए था ही प्लेड वेल, इसलिए ये रॉन्ग है। अगर हम बात करें ही लिव्स मिजरली, तो मिजरली रॉन्ग है यहाँ पर, ठीक है, मिजरली का इस तरीके से यूज नहीं होगा, तो इसलिए ये पार्ट डी भी रॉन्ग हो जाएगा। ठीक, अब ऊपर देखते हैं option B, he sorry we scarcely see a lion, तो स्कार्सली का यूज भी हम इस तरीके से नहीं करते हैं, इसलिए ये भी रॉन्ग है। तो हमारा पार्ट ए करेक्ट है, we rarely see a lion, ठीक है, option number A is the correct answer. Next 17, choose the correct option of passive construction. देखिए पहले हम इसे देख लेते हैं, इसे पैसिव वॉइस में चेंज करना है हमें। बेसिकली सेंटेंस है they poured water on us, ठीक है। अब इसमें मैंने जैसा, अ, स्टार्टिंग में ही बताया था कि तीन चीजें पहले पहचाननी होती हैं। सबसे पहले हम अपना सब्जेक्ट देखेंगे जो कि इसमें क्या है, दे है, ठीक है। उसके बाद हम मेन वर्ब देखेंगे, वर्ब है हमारी पोर्ड, वाटर हमारा ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट तो वाटर है, इसमें दो ऑब्जेक्ट दिए गए हैं, एक तो दिया गया है वाटर, वाटर भी ऑब्जेक्ट है और अस भी ऑब्जेक्ट है, एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है एक इनडायरेक्ट। तो चाहो तो आप वाटर से भी सेंटेंस बना सकते हो और अस से भी। अब हम देखते हैं ऑप्शन, क्योंकि टोटली ऑप्शन पे डिपेंड करता है। अब ए दिया है वी वर पोर्ड वाटर, क्या ये करेक्ट हो जाएगा? नेक्स्ट है we had been poured water on, next is water had been poured on us, next है water was poured on us. सबसे पहले तो हम टेंस, अ, टेंस पहचान लेते हैं। अगर हम इसमें टेंस की बात करें तो ये कौन सा पा-, टेंस चल रहा है, सिंपल पास्ट, क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही है और कोई भी हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं हो रहा है, तो ये पहचान किसकी है, सिंपल पास्ट की, सिंपल पास्ट का फॉर्मेशन है, ठीक है। अगर टेंस, अगर हमारा जो सेंटेंस है वो, अ, सिंपल पास्ट वाले टेंस में है, तो जब हम इसका एक्टिव से पैसिव चेंज करेंगे तो हेल्पिंग वर्ब वाज और वर लगनी शुरू हो जाएगी, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर, वरना वाज का यूज करेंगे। तो जहां जहां हेल्पिंग वर्ब वाज वर है वहां रहने देते हैं, बाकी सारे कट कर देंगे। ऑप्शन नंबर बी भी रॉन्ग, सी भी रॉन्ग, क्योंकि यहाँ पे हैड बीन हैड बीन आ रहा था, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हमें ऑब्जेक्ट क्या लेना चाहिए, बेसिकली वाटर लेना चाहिए या अस लेना चाहिए। वी वर पोर्ड वाटर, क्या ये सही है, या फिर water was poured on us, ये सही है। I think according to the sense option D is the right answer, water was poured on us, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number D. Okay, next question number 18, he ought not be tell me your secret but he did. तो यहाँ पर जो टेल आया है, क्या इसमें कोई इंप्रूवमेंट होना है या ये सही है, इसमें कोई इंप्रूवमेंट नहीं होगा, बताइए। He ought not to be tell me your secret but he did. Option है टेलिंग, हैव टोल्ड, हैविंग टोल्ड या नो इम्प्रूवमेंट। देखिए बेसिकली यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज नहीं करेंगे और नॉट टू के बाद भी, क्योंकि यहाँ पे बी जो लगा हुआ है ना, बी हमें रिप्रेजेंट करता है कि ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, और अगर ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है तो हम यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे, ठीक है। और उसके साथ में हम हैव का भी यूज करेंगे। यहाँ पे हैविंग टोल्ड है, ये भी रॉन्ग है और ये भी। हम पार्ट बी पर फोकस करेंगे, ठीक है। He ought not to be have told me your secret but he did, ठीक है, क्योंकि लास्ट में देखो पास्ट आ रहा है, तो option number B is the right answer. Next question number 19, a collection of small coloured flags. बताइए, एक कलेक्शन है, मतलब बेसिकली कलेक्टिव नाउन से पूछा गया है ये क्वेश्चन। एक स्मॉल छोटे रंगीन फ्लैग्स का कलेक्शन क्या कहलाता है? A collection of small coloured flag. Options हैं troop, voluptuary, bunting, none of the above. तो ये आपको ध्यान में रखना है। A collection of small coloured flags is known as bunting. Option number C is the correct answer. Next 20, the study of intended meaning of the speaker is. बताइए स्पीकर के इंटेंडेड मीनिंग की स्टडी क्या कहलाती है? ऑप्शन है सीमेंटिक्स, कॉम्प्रिहेंशन, एथमोलॉजी या फिर प्रैग्मेटिक्स। सोचिए आंसर कीजिए, इसका मीनिंग, इसका मतलब क्या होगा? What is the correct answer?
The study of intended meaning of the speaker is pragmatic. ठीक है, ध्यान रखना है प्रैग्मेटिक्स। ठीक है, और प्रैग्मेटिक्स का मतलब क्या होता है basically? It means dealing with problems in a practical way rather than by following ideas और प्रिंसिपल्स। ओके, तो option D is the correct answer. तो फिर आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। आई होप मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, तब तक के लिए thanks for watching, keep learning.